Hello students, welcome to my desk. आज डेट इकतीस अगस्त 2020। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपकी सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स से रिलेटेड आज की डेट से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो पेन पेपर ऑन कर लीजिए और सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए। आपकी पहली अपडेट है आज की, बैंक_बोर्ड_ब्यूरो ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अध्यक्ष पद के लिए किसकी सिफारिश की है? अनिल सिंघवी, रजनीश पिठानी, दिनेश_कुमार_खारा या विश्वजीत सिंह। आपका राइट ऑप्शन है इसमें रजनीश, माफ कीजिएगा, दिनेश_कुमार_खारा। देखिए, बैंक_बोर्ड_ब्यूरो ने भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष पद के लिए इनकी सिफारिश की है। 2016 में गठित बैंक_बोर्ड_ब्यूरो पूरे समय के निदेशकों के साथ साथ सार्वजनिक बैंकों के क्षेत्रों के गैर कार्यकारी अध्यक्ष की नियुक्तियों के लिए सिफारिश करता है। वर्तमान एसबीआई के अध्यक्ष रजनीश कुमार 7 अक्टूबर को कार्यालय का गठन करेंगे। कुमार को अक्टूबर 2017 से 3 साल की अवधि के लिए नियुक्त किया गया था। बात कर लेते हैं एसबीआई की बात आई है तो एसबीआई की बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना मैंने आज शुरू से यहाँ पे दिखाई हुई है। 1806 में, 1806 में बैंक ऑफ कैलकाटा के रूप में इसकी फाउंडेशन हुई थी। फिर 1840 में ये बैंक ऑफ बॉम्बे के रूप में अस्तित्व में आया। 1843 में बैंक ऑफ मद्रास बना। 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और उसके बाद में फाइनली 1 जुलाई 1955 को ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के रूप में अस्तित्व में आया, जो कि अभी भी कार्यरत है। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई, महाराष्ट्र में। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने प्राचीन ग्रंथों के गणितीय और वैज्ञानिक ज्ञान से नई पीढ़ी को अवगत कराने के लिए ऑनलाइन पाठ्यक्रम शुरू किया है? IIT Mumbai, IIT Madras, IIT Delhi या iit_इंदौर। आपका राइट ऑप्शन है iit_इंदौर। ठीक है, iit_इंदौर ने हाल ही में एक, एक हज़ार साल पहले भास्कराचार्य के गणितीय ग्रंथ लीलावती के साथ शुरू करते हुए संस्कृत में छात्रों को शास्त्रीय वैज्ञानिक पाठ पढ़ाने के लिए एक तरह का विशेष पाठ्यक्रम पेश किया है और 22 अगस्त को पाठ्यक्रम के लिए दुनिया भर से 750 से अधिक लोगों ने इसे एनरोल किया है। पहला संस्करण इसका 2 अक्टूबर को गांधी जयंती पर समाप्त होगा। संस्थान ने संस्कृत में धातु विज्ञान, खगोल विज्ञान, दवाओं और पौधों के विज्ञान को पढ़ाने के लिए पाक्षिक कार्यक्रम तय किए हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं iit_इंदौर की। तो इसकी स्थापना हुई थी 2009 में। आदर्श वाक्य है ज्ञानम सर्जन हिताय और निदेशक हैं अभी ए के जैन, जो कि एक एक्टिंग डायरेक्टर हैं यहाँ पर। ठीक है, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो किस देश में हाल ही में की गई खुदाई में एक पुरानी किराट देवी की 3800 वर्ष पुरानी मूर्ति मिली है? सऊदी अरब, मलेशिया, भारत या नेपाल। आपका राइट ऑप्शन है इसमें नेपाल में। देखिए, देखिए नेपाल के धुली खेल में पुरातत्वविदों को लगभग 3800 वर्ष पुरानी किराट देवी की प्रतिमाएं मिली हैं। इन मूर्तियों को जमीन से लगभग 300 मीटर नीचे खुदाई करके निकाला गया है। यह मूर्ति नेपाल की सबसे प्राचीन मूर्तियों में से एक है। ठीक है, पुरातत्वविदों ने बताया है कि ये मूर्तियां प्रथम एवं द्वितीय ईसा पूर्व की हैं और मूर्तियों की खूबसूरती से उन्हें ऐसा प्रतीत होता है कि ये मूर्तियां किराट देवी की प्रतिमाएं हैं। बात कर लेते हैं नेपाल की। तो राजधानी है काठमांडू, प्रधानमंत्री हैं के पी शर्मा ओली और मुद्रा है यहाँ पे रुपया। ठीक है, इतना आपको उस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने काला सागर क्षेत्र के अब तक के सबसे बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की खोज की घोषणा की है? इराक, ईरान, तुर्की या इजराइल। आपका राइट ऑप्शन है इसमें तुर्की। देखिए तुर्की के राष्ट्रपति हैं रचेप तैयब एर्दोगन ने शुक्रवार को बड़ी घोषणा करते हुए कहा है कि तुर्की ने काले सागर में अब तक का सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस का भंडार खोज निकाला है और उन्होंने कहा है कि तुर्की का लक्ष्य 2023 तक इस भंडार का इस्तेमाल करने का है। इस्तानबुल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एर्दोगन ने कहा है कि तुर्की के फतेह नामक ड्रिलिंग जहाज ने 320 अरब क्यूबिक मीटर प्राकृतिक गैस भंडार टूना वन कुएं में पाया है। उन्होंने इसे तुर्की की इतिहास की सबसे बड़ी प्राकृतिक गैस की खोज बताया है। बात कर लेते हैं ब्लैक सी में इसे खोजा गया है, यानी कि काला सागर में। तो the Black Sea is the body of water and marginal sea of the Atlantic Ocean between Eastern Europe, the Caucasus and the Western Asia. ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। और तुर्की की राजधानी है अंकारा, मुद्रा तुर्किश लीरा है, इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, छावनी कोविड योद्धा संरक्षण योजना का संबंध किस मंत्रालय से है? गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय या वित्त मंत्रालय। आपका राइट ऑप्शन है इसमें रक्षा मंत्रालय से। देखिए रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में इस योजना को लॉन्च किया है। यह योजना एलआईसी के माध्यम से लागू की जाएगी और यह सभी बासठ छावनी बोर्डों में दस हज़ार से अधिक कर्मचारियों को कवर करेगी, जिसमें प्रत्येक को घातक आपदा का सामना करने पर पाँच लाख रुपए का बीमा सरकार की ओर से किया जा रहा है। इस योजना से डॉक्टरों, पैरामेडिकल पैरामेडिकल्स और स्वच्छता कर्मचारियों सहित स्थायी और संविदा कर्मचारियों को भी लाभ होगा। बात कर लेते हैं रक्षा मंत्रालय की। तो वर्तमान में हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह और रक्षा मंत्रालय प्रमुख रूप से चार विभागों का मिला जुला स्वरूप है। इसमें रक्षा विभाग, रक्षा उत्पाद विभाग, रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग और पूर्व सैनिकों के कल्याण और वित्त विभाग के विभाग शामिल हैं। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, ब्रिटेन में मेमोरियल ब्लू प्लाक से सम्मानित होने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन बनी है? नूर इनायत खान, सुरुचि सेठिया, के सुब्बुलक्ष्मी या शाजिया इल्मी। आपका राइट ऑप्शन है इसमें नूर इनायत खान। देखिए दूसरे विश्व युद्ध में ब्रिटेन की ओर से मित्र देशों की जासूसी करने वाली नूर इनायत खान को लंदन में उनके पूर्व पारिवारिक घर में स्मारक ब्लू प्लाक से सम्मानित किया गया है। वे द्वितीय विश्व युद्ध में पहली एशियन सीक्रेट एजेंट थीं। नूर मॉस्को में पैदा हुई थी और ब्रिटेन में पली बढ़ी और नाजियों के कब्जे वाले फ्रांस में उन्होंने अंतिम अपनी सांस ली थी। नूर अपने तीन उपनाम Nora Baker, Madeleine, Jean Marie Renia के नाम से भी जानी जाती थी। वे भारत के पूर्व मैसूर राज्य के शासक टीपू सुल्तान की वंशज थीं। उन्हें मरणोपरांत एसओई यानी कि स्पेशल ऑपरेशंस एग्जीक्यूटिव में उनकी सेवा के लिए जॉर्ज क्रॉस से सम्मानित किया गया था, जो कि यूनाइटेड किंगडम में सर्वोच्च नागरिक डेकोरेशन था। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, केंद्र सरकार ने उड़ान स्कीम के चौथे चरण में कितने हवाई मार्गों के आवंटन को मंजूरी दी है? तीस, छप्पन, अठहत्तर या छियानवे? थर्टी, फिफ्टी सिक्स, सेवेंटी एट और नाइन्टी सिक्स। आपका राइट ऑप्शन है इसमें सेवेंटी एट। देखिए, केंद्र सरकार ने क्षेत्रीय संपर्क योजना उड़े देश का आम नागरिक यानी कि उड़ान के चौथे दौर के तहत अठहत्तर नए अतिरिक्त मार्गों को अनुमति दी है। इन मार्गों को अनुमति देकर उत्तर पूर्वी पर्वतीय राज्यों और द्वीपों तक कनेक्टिविटी बढ़ाने पर फोकस सरकार के द्वारा किया गया है और नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने 27 अगस्त 2020 को इसकी घोषणा की है। इसके साथ ही कुल स्वीकृत मार्गों की संख्या अब 766 यानी कि सात सौ छियासठ हो गई है। बात कर लेते हैं उड़ान योजना की, तो उड़ान एक क्षेत्रीय एयरपोर्ट विकास योजना है। इसका मुख्य लक्ष्य दूर दराज के और क्षेत्रीय इलाकों एक तक संपर्क बेहतर बनाना और हवाई यात्रा को किफ़ायती बनाना है। यह योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में शुरू की गई केंद्र की राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन नीति की एक प्रमुख घटक है। इसे जून 2016 में लॉन्च किया गया था, इसे भी आप याद रखेंगे। इस योजना के तहत प्रतिवर्ष लगभग 26.5 लाख सीटें उपलब्ध कराई जाएंगी और अधिकतम किराया जिसमें पच्चीस पच्चीस सौ रुपये प्रति घंटा की दर से लिया जाएगा। और अगर दो शहरों के बीच उड़ान की अवधि एक घंटे तक है तो किराया पच्चीस सौ रुपये ही होगा। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, डूइंग बिजनेस रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? UNO, World Bank, IMF, Asian Development Bank. आपका राइट ऑप्शन है इसमें वर्ल्ड बैंक। देखिए, वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में कहा है कि वह डूइंग बिजनेस रिपोर्ट के प्रकाशन को इस वर्ष रोक रहा है, जो देशों को उनकी व्यापार प्रतिस्पर्धा के आधार पर रैंक करता है, क्योंकि 2018 और 2020 के सर्वेक्षणों में कई अनियमितताओं की जांच वर्ल्ड बैंक के पास लंबित है। यह कहते हुए कि इसकी डेटा और विश्लेषणता की अखंडता और निष्पक्षता सर्वोपरि है, विश्व बैंक ने इसकी प्रक्रियाओं के उपायों और समीक्षा की घोषणा की है। विश्व बैंक के अनुसार सबसे अधिक प्रभावित देश अजरबैजान, चीन, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात प्रतीत होते हैं। भारत डेटा अनियमितताओं से प्रभावित देशों की सूची में नहीं है। 190 देशों में से 142वें स्थान पर पहले होते हुए भारत अब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जो इंडेक्स है उसमें 63 से या सिक्सटी थर्ड वे पोजीशन पर है और जो एक सुधार उपायों की एक श्रृंखला के बाद में संभव हो पाया है। बात कर लेते हैं वर्ल्ड बैंक की, तो इसका मोटो है working for a world free of poverty. Formation हुई थी जुलाई 1944 में, हेडक्वार्टर है वाशिंगटन dc यूएस में। मेंबर हैं इसमें 189 कंट्रीज आईबीआरडी में और 173 कंट्रीज आईडीए में, जो कि दोनों इसके घटक हैं। की पीपल्स हैं इसमें डेविड मालपास जो कि इसके प्रेसिडेंट हैं और अंशुला कांत जो कि इसकी एमडी एंड सीएफओ हैं। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से कितने विजेताओं को सम्मानित किया गया है? दो, तीन, चार या पाँच? आपका राइट ऑप्शन है इसमें पाँच विजेताओं को। देखिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार चार वर्षों की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इसमें रोहित शर्मा को क्रिकेट के लिए, मरियप्पन टी को पैरा एथलेटिक्स के लिए और मनिका बत्रा टेबल टेनिस के लिए, विनेश फोगाट को कुश्ती के लिए और सुश्री रानी को हॉकी के लिए इस बार सम्मान दिया गया है। हाईएस्ट स्पोर्ट ऑनर इंडिया का ये है और इसमें 25 लाख रुपए की राशि विजेता को दी जाती है। फर्स्ट अवार्डेड इन 1991-92 में इसको पहली बार अवार्ड किया गया था। विश्वनाथन आनंद को ये पहली बार इससे सम्मानित किया गया था। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। और आगे आपकी स्लाइड्स में जो है खेल पुरस्कारों की पूरी की पूरी लिस्ट दी गई है, जिसका आप स्क्रीनशॉट लेकर के अपने फ़ोन में रख सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, तेलुगु भाषा दिवस कब मनाया जाता है? 27 अगस्त, 28 अगस्त, 29 अगस्त या 30 अगस्त को? आपका राइट ऑप्शन है इसमें 29 अगस्त को। तेलुगु भाषा दिवस प्रत्येक वर्ष ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि 29 अगस्त को मनाया जाता है। यह तारीख तेलुगु कवि गिडुगु वेंकट राममूर्ति के जन्मदिन के साथ मेल खाने के लिए चुनी गई थी। उन्होंने विद्वानों की भाषा, ग्रंथिका भाषा के विपरीत आम आदमी की समझ में आने वाली भाषा यानी कि व्यवहारिक भाषा का उपयोग करने के बढ़ावा देने के लिए कहा था। बात कर लेते हैं तेलुगु तेलुगु की। तो Telugu is a Dravidian language spoken by Telugu peoples predominantly living in the Indian states of Andhra Pradesh, Telangana and Yanam district of Puducherry, where it is also the official language. इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। ये आपके लिए खेल पुरस्कारों की लिस्ट है, इसे आप अपने फ़ोन में रख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। राजीव गांधी खेल रत्न की हम बात कर चुके हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम कैटेगरीज में बताया गया है। अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार रेगुलर कैटेगरीज में बताया गया है। नेक्स्ट स्लाइड है आपकी, जिसमें कि ध्यानचंद पुरस्कार, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो कि पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ को दी गई है, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार और तेंजिंग नोर्गे नेशनल एडवेंचर पुरस्कार 2019 के सारे दिए हुए हैं। ठीक है, अब चलते हैं उस क्वेश्चन की तरफ जो आपको कल के लिए दिया गया था। चैडविक बोसमैन कौन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ? लेखक थे, फिल्म अभिनेता थे, संगीतकार थे या वैज्ञानिक थे? आपका राइट ऑप्शन था इसमें अभिनेता थे। देखिए, हाल की सुपरहिट फिल्म ब्लैक पैंथर के अभिनेता चैडविक बोसमैन का हाल में निधन हो गया है। वे 43 साल के थे और कोलोन कैंसर यानी कि आंत के कैंसर से ग्रसित थे। लंबे समय से उनका इलाज चल रहा था और हाल ही में उनका निधन हो गया है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस किस पूर्व खिलाड़ी की जयंती पर मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद, धनराज पिल्लई, अजीत पाल सिंह, जयपाल सिंह मुंडा। ये आपको आंसर करना है। मैं आज आपसे फिर से एक बार कहूँगा दोस्तों कि जब भी आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखा करें तो जितना ज़्यादा हो सके उतना डिटेल में लिखा करें, क्योंकि जब भी कोई चीज़ आप डिटेल में एक बार लिख देते हैं तो दोबारा फिर आप उसे कभी भूलते नहीं हैं। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।